हे गाइस वेलकम टू माई चैनल वन्समोर तो आज हम लोग जानेगे कि हम किस तरह अपने चैनल पर आई बटन लगा सके आई बटन जैसे कि आप देख सकते हैं किसी भी वीडियो के ऊपर के कोना में एक लंबा सा ऐसे एरो आता है जिसे आपको आप्शन मिलता है कि उस तरह क का रैंक करने का भी उमीद बढ़ जाता है और व्यूस भी बढ़ने का उमीद रहता है और लाइक सब्सक्राइब और से सब भी तो आज मैं वहीं बताने जा रहा हूं कि अपने चैनल पर और अपने वीडियो पर कैसे आप अपना आई बटन लगा सकते हैं खुद का खुद आप सब देख सकते हैं कि हम अपने मुबाइल स्क्रीन पर आ गया है तो सबसे पहले हमें जाना है क्रोम ब्राउजर पर जैसे ही क्रोम ब्राउजर पर जाएंगे हमें यहां सर्च बार में सर्च मारना है यूटूब यूटूब डॉट कॉम तो मैं सर्च मारता हूं यूट YouTube.com तो आप देख सकते हैं YouTube.com में आ आ चुका है जैसे आप YouTube.com सार्च मारेगा आपके सामने इस तरह का आ जाएगा तो हमें ये 3. पे क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल करके डेक्स्टॉप साइट कर देनी है और जैसे डेक्स्टॉप साइट करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपेन हो जाएगा थोड़ी वेट कीजिए तो इस तरह का आपके सामने आ जाएगा तो हमें थ्वासाज जूम करनी है और फिर यहां जो साइड में है लोगो उसको क्लिक कर देना है अपने चैनल का लोगो और फिर यूटॉब स्टॉडियो पे चल दाना है और जैसे यूटॉब स्टॉडियो पे जाएगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आप देख सकते हैं थोड़ी बेट कीजिए इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा तो आपको जस्ट इस साइड में ओप्शन्स दिख रहा है तो यह जो अभी जो अभी क्लिक्ड है उसके जस्ट नीचे वाला पे क्लिक करना है यह वीडियोस के उप्शन पर जैसी वीडियोस के उप्शन पर क्लिक किजएगा आप सामने पूरा वीडियोस आजाएगा अब लेवल जिस वीडियोस पर आपको लगानी है कार्ड या फिर आई बटन तो आप माल लिज़े मैं यह वीडियोस सेलेक्ट करता हूँ और यह पेंसिल बटन पर क्लिक करना है पेंसिल बटन पर मैंने क्लिक किया और जैसी पेंसिल बटन पर क्लिक किजएगा आपके सामने वीडियो का डिटेल साजेगा और बगल में थोड़ा इसर साइड कीजएगा तो कार्ड का उप्शन आएगा तो कार्ड पर क्लिक करना है और just cards पे click किजिएगा तो आपके सामने यहाँ card plus card का option हैगा तो plus card पे click करना है और वहाँ से देखिए जैसे मैंने plus card पे click किया तो यहाँ video playlist channel link तो मुझे video का करना है video add करना है playlist टो add नहीं करनी है channel भी नहीं add करनी है तो video पर click किजिएगा और video जैसे click करेंगे आपके सामने पूरा video आजाएगा जो आपको i button में लगाने है वह आप लगा सकते हैं और उसके बाद करने के बाद आप save option होगा save पर click कर दिजिएगा और फिर यहाँ से भी save देखे सकते हैं यहाँ save option है save पर click कर दिजिएगा मैंने पहले से कर चुका है इसलिए मेरा done है तो thanks for watching video guys thank you